नमस्ते, प्रणाम। मैं meenaxi jain स्वागत करती हूँ आपका चैनल meenaxi jain पर। इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूँगी कि जब मैं एफएफ क्लियर करके हॉट सीट के लिए सिलेक्ट हुई, तब मुझे सिद्धार्थ बसु सर ने kbc गेम से रिलेटेड क्या टिप्स दी थी। तो जैसा हम सब देखते हैं, एफएफ से सिलेक्ट होने के बाद ज़्यादातर खिलाड़ी काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं। तब सेट पर कंटेस्टेंट को थोड़ा काम डाउन होने के लिए समय दिया जाता है, शूटिंग को थोड़ा टाइम के लिए पॉज करके। हर वीक के 10 कंटेस्टेंट को ज़्यादा से ज़्यादा मंडे से लेकर थर्सडे तक के एपिसोड्स तक एफएफ खेलने का मौका मिलता है। जो लास्ट कंटेस्टेंट थर्सडे को सीट पर रहता है वही फ्राइडे को खेलता है और इसके बाद बचे कुछ कंटेस्टेंट को हॉट सीट पर गेम खेलने का मौका नहीं मिलता है। तो मेरा सिलेक्शन भी थर्सडे के दिन लास्ट कंटेस्टेंट के तौर पर हुआ था। और जब मैं एफएफ क्लियर करके हॉट सीट के लिए सिलेक्ट हुई और सर ने मेरा नाम अनाउंस किया, तब मुझे ना तो खुशी का अनुभव समझ में आ रहा था और ना कुछ और भी एहसास। ऐसा लग रहा था जैसे मैं अपना नाम सुनकर जा तो रही थी सर के पास, पर मेरी भावनाएँ उस एक पल के लिए शून्य सी हो गई थी। और थोड़ी देर बाद जब हॉट सीट पर मुझे बिठा दिया और शूट को जब थोड़ी देर के लिए पॉज किया गया, तब मैं काफ़ी इमोशनल हो गई थी और काफ़ी ज़्यादा रोने भी लग गई थी। एक एक करके kbc के टीम मेंबर्स मुझसे मिलने आए। उन्होंने मुझे काम डाउन करने की कोशिश की। मुझे ठंड लग रही थी, सर्दी थी, तो गर्म पानी वगैरह भी दिया। मेरे अपने फैमिली मेम्बर्स भी मेरे पास आए और थोड़ी ही देर में सुजाता मैम मुझसे मिलने आई। उन्होंने अपनी शॉल मुझे ओढ़ाई और कहा कि आप तो काफ़ी तैयारी करके आई है ना। तो मैंने कहा मैम मैंने पढ़ाई तो की है, पर ज्ञान इतना बड़ा सागर है तो शायद मैं उसमें से एक आध लोटा ही निकाल पाई होंगी। उन्होंने मुझे हक किया और कहा आप लंबी गहरी सांस लें। उन्होंने मुझसे थोड़ी देर के लिए डीप ब्रीदिंग करवाई और थोड़ी ही देर में सिद्धार्थ बसु सर भी मुझसे मिलने आए। उनको देखकर मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी हुई। इससे एक दिन पहले भी मेरी मुलाकात बसु सर से लंच टाइम में हुई थी। जब मैंने उनको देखा था तो मैंने कहा सर आप एक बार मेरे सिर पर अपना हाथ रख दीजिए तो मैं सफल हो जाऊंगी। तो सर ने तब ये कहा था कि जो भी करना है आप ही कर सकते हैं और आपको ही कोशिश करनी है। ये तब की बात थी, पर अब मैं सीट तक तो पहुंच चुकी थी। सर जैसे ही आए, मैंने पहली बात तो यही कही कि सर आपको छू लिया तो मैं अब गेम खेल लूँगी, क्योंकि आपको छूने से आपकी एनर्जी मुझ में आ गई। अगर आपका भी सिलेक्शन kbc एफएफ तक होगा तो आप भी पा सकते हैं सर को सेट पर। कभी कहीं बाहर गए हों और ना रहें तो वो अलग बात है। उसके बाद सर ने मुझे समझाया कि ये देखिए कंप्यूटर पर यहाँ पर हिंदी में सवाल आएगा, यहाँ पर इंग्लिश में सवाल आएगा, साइड में धनालय होगा, उसके ऊपर आपकी लाइफलाइन दिखेगी, और यहाँ पर टाइमर देखिएगा, ये सारा कंप्यूटर पर है तो ध्यान से आराम से खेलना। पर अगर गेम में ऊपर तक जाना है तो आराम से खेलें, पर जब भी कंफ्यूजन हो तो लाइफलाइन का प्रयोग जरूर कर ले। और उसके बाद जो सर ने मुझे टिप्स दी, मुझे लगता है आप सबके लिए भी वो इम्पोर्टेंट हो सकती है। सर ने कहा कि अगर आपको लाइफलाइन लेनी है तो जल्दी ही लेना, क्योंकि टाइमर जैसे ही लाइफलाइन ख़त्म होगी तुरंत ही उसी टाइम से शुरू हो जाएगा। और आपको अगर सवाल से रिलेटेड कुछ सोचना है तो अगर आपने लाइफलाइन थोड़ी जल्दी ली होगी तो बाद में भी सवाल के बारे में थोड़ा सोचने का टाइम मिल जाएगा। जैसे आपने 50-50 या ऑडियंस पोल कोई भी लाइफलाइन ली तो जैसे ही लाइफलाइन ख़त्म होगी आपका टाइमर वहीं से शुरू हो जाएगा। इसी तरह अगर आपने लाइफलाइन थोड़ी जल्दी ली होगी तो थोड़ा ज़्यादा टाइम आपको बाद में सोचने का मिल जाएगा। तो ये टिप्स मुझे बसु सर की अच्छी एंड इम्पोर्टेंट लगी, जिसका भी एफएफ के लिए सिलेक्शन होता है और मुझसे बात होती है तो मैं ये सारी बातें उनको ज़रूर बताती हूँ, पर हर किसी से तो मेरी बात होती नहीं। इसीलिए मैंने सोचा कि अगर मैं वीडियो बना दूंगी तो ज़्यादा लोग जान पाएंगे। अगर आपका एफएफ के लिए सिलेक्शन होता है तो फास्टेस्ट फिंगर फर्स्ट की प्रैक्टिस करके ज़रूर जाइएगा और हॉट सीट पर पहुंचने के बाद लाइफलाइंस का प्रयोग वाइजली करिएगा। और जब भी कंफ्यूजन हो और लगे कि लाइफलाइन लेनी है तो सबसे पहले बोल दें कि लाइफलाइन लेंगे, ताकि टाइमर रुक जाए और उसके बाद आपको जो भी लाइफलाइन लेनी है वो भी बता सकते हैं। इस बात का भी विशेष ध्यान रखें कि आपके पास लाइफलाइन होते हुए गेम से आउट ना हो जाए। आपको अगर 60 टू 80% राइट आंसर पर डाउट हो तभी रिस्क लें, अदरवाइज बिंदास लाइफलाइन का प्रयोग कर लें, क्योंकि गेम में बने रहना सबसे इम्पोर्टेंट है। हो सकता है उसके बाद में पूछे जाने वाले सवालों के जवाब आपको आ भी रहे हों, इसीलिए कोशिश यही रखें कि कैसे भी करके गेम में बने रहें। इसके बावजूद भी आपके साथ कोई अनहोनी हो जाए, जो हम में से कोई नहीं चाहता, गेम से बाहर होना, तो समझ लीजिए आपकी तरक्की परमात्मा ने इससे भी बड़ी लिखी है। वैसे मुझे पता है आप सब मुझसे ज़्यादा समझदार और बुद्धिमान हैं, लेकिन मुझे लगा कि सर की ये टिप्स आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकती है, इसीलिए मैंने शेयर की। Thank you so much for watching my video. Video अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में अपना फीडबैक दे दें। kbc ki jankari एवं एजुकेशनल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर और पास में जो घंटी होती है उसे दबाकर ऑल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दें। Thank you so much and stay tuned to channel Meenaxi Jain.